हेलो एब्रीवन आज मैंने आप लोगों के लिए जो पैटरन क्यार किया है वह है network और इसमें मैंने ये बीट्स लगाई है और मैंने इसमें ये जो थ्रेट यूज किया है वह मैंने DMC का ये यूज गया है और ये मने मैईकल से धागे खरीदे हैं और यह वाले beats when we start cooking now मैंने तो अब हम यह शुरू करते हैं कि यह कैसे बनाए हैं तो यह ज्यादा तो चीजे में माइकल से इसलिए हरीती हूं अगर आप पाकिस्टान में या किसी और मुद्द में हैं तो आप ईबे से आडर कर सकते हैं हमने सबसे पहले यहां से शुरू करेंगे इस तरह हम तेच्छा लेके देंगे इसको इस ऐसे और इस तरह नकाल लें यहां पे यहां पे उताने हैं और फिर इसको धागे को यू रखना है यू राके सिधा राके और यहां पे यहां पे यहां पे ऐसे लाना है इसके पर यहां से इस तरह आप हमने इस साइट प्याने है ऐसी तक चाल और फिर हम इसको यहां से शुरू करेंगे यहां से तो हमने यह जो यह उपर लगए ना इसको नहीं इठाना हमने इसको उल्टी सुझे ले रहे यह ऐसे ऐसे करके फिर इसमी से ऐसे ऐसे गजारना है इस तरह गजार के फिर उसके पाद यहां पर हमने स्टीच लगा देना है तो उसके बाद हम उपर आएंगे यहां पर इस तरह आएंगे हम उसके पाई यह है यहां पर ऐसे ऐसे और ऐसे यह इस तरह नकालना है और यहां पर यहां पर स्टीच लगाते हैं और इसके पाई यहां पर आजे यहां पर आओके यह हैं यहां से और यह कुछे यहां उस्टीच लगाते हैं यहां पर आजें और इस तरह इस तरह इस तरह यह स्टिच लगाने है ऐसी और यह इंदर उसके बाद यहां से नीटर में का लिए और यह और यह और यह यह से उसके पाद यहां पर आगे औरी खुणिश के बाद मैं पुण बादे वरी कर खादे ऑ सकतले ए 시, इस अऄा मिलू ऐसग धे? यह यह लास्ट वाल है ऐसी निकाला और फिर ऐसी निकाल दिया यहां से करें और यह मारा नेट ऑ्क का नेट श्टीच यह देखें यह इस तरह डालकात्यस हams के यह को यह वियर्ज अब पर हम स्थ निकेश फिस्टर दो टालने के तीन डालनी इसको झाल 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 अब यहां पर हम यह वले दर्मियान में एक यह वला बीश लगांगे और एक यह इसको उपर लगाके तो मैं आपके बताती हूं कि मैंने इसको कैसे लगाना है यह ले लिया और एक यह छोटे बाला ले लिया इस तरह ऐसे रखके तो दोबारा इसके अंदर से इसके इंदर से दोबारा हमने यह वापस कर दिया ऐसे उसके बाद फिर ऐसी और यह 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 वाला लेके इस तरह लगा दिया इसी तरह हो यह सारे लगाने हैं इसको कंप्लीट करने के बाद आप हम यह बनाएंगे यह स्टेम स्टीज से हम पहले इसकी शाख बना लेंगे हम इसको अब हम इसको स्टेमी खर्ज़ झाल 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 अब इसके अंदर यह हमारा यह कंप्लीट होकिया है अब इसके इंदर हम बीर्स लगाएंगे तो बीर्स हम एक यह बीर्स लगाएंगे और एक पाइप डाल के यहां पे हम इसको अटेच करते के इस तरह जरूरी नहीं कि हम हर जगा पे सेम करें थोड़ा सा डिफरेंट भी कर सकते हैं यहां पे हम यहां पे हम सिंपल डी में के बीर्स डाल देंगे इस तरह प्रव कि मैं हाएंगे एक थोड़ा मोटी वाला डालेंगे बड़े वाला और उसके बाद ये स्मार्वले डाल देंगे अब डिफ्रेंट कलर भी यूज कर सकते हैं और डिफ्रेंट भी यूज कर सकते हैं इस तरह हम ये इसको इस तरह लगाएंगे अ यह हमारा पैटर्न कम्प्लीट हो गया है तो अमीद है आप लोगों को पसंद आया होगा तो आप यह बेट दूसरे कलर की भी लगा सकते हैं इस कलर की भी लगा सकते हैं और यह नेट स्टिच जो है यह आप अमीद है आप लोगों को समझाई होगी तो अगर समझा गई है और पुसानता है तो प्लीज मुझे सब्स्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स में मुझे बताएं कि आपको कैसा लगा तेंक यू अलाफियूज